हेलो स्टूडेंट, जैसा कि आप लोगों ने कहा था, हम लोगों ने उसके छः क्वेश्चन किए थे, उसके सॉल्यूशन बना दिए गए हैं। तो ये सॉल्यूशन का पहला क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में जो आपको दिख रहा होगा, कार्य ऊर्जा का उल्लेख कर इसे सिद्ध कीजिए, जो एक किलोवाट का मोटर पाँच मिनट में बीस मीटर ऊंचाई तक उठा देता है। तो कार्य ऊर्जा की प्रमेय को डिफाइन करना है। तो कार्य ऊर्जा की प्रमेय में आपको दिखाई दे रहा होगा कि सॉल्यूशन में कि माना एम द्रव्यमान का कोई पिंड है, जैसे आपको चित्र में दिखाई दे रहा होगा, जैसे कोई एम द्रव्यमान का एक कोई पिंड है, पिंड का कोई पिंड आरंभिक वेग यू से मूव कर रहा है। तो अगर कोई पिंड यू वेग से गति कर रहा है तो पिंड पर गति की दिशा वह बल एफ, उस पर एफ बल आरोपित कर रहे हैं हम लोग। तो वह बल एफ जो आरोपित हो रहा है, ये वाला बल जो एफ आरोपित हो रहा है इसमें, ये यू वेग से गति कर रहा है किया जाता है, जिसके कारण पिंड पर ए त्वरण उत्पन्न होता है, यानी यहाँ फ्रिक्शन होगा किया जाता है, जिसके कारण पिंड में ए त्वरण उत्पन्न हो जाता है। पिंड त्वरण ए के अंतर्गत एस विस्थापन करता है। तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पिंड जो है, ये वाला पिंड जो है, ये पिंड के यहाँ आ गया है जो, तो विस्थापन कितना हो गया, एस विस्थापन हो गया यहाँ पर। तो अतः अतः बल द्वारा v प्राप्त होता है, विस्थापन बाद वेग v प्राप्त होता है, यानी यहाँ पर वेग कितना होगा, v वेग होगा। अतः बल द्वारा पिंड पर किया गया कार्य, तो कार्य जो होता है वो F इंटू एस यानी फोर्स इंटू विस्थापन कॉस थीटा, लेकिन कॉस जो है वो जीरो अंश, कोई अंश चेंज जीरो अंश है, इसलिए कॉस जीरो बराबर कितना होता है वन, इसलिए डब्ल्यू बराबर एफ एस आ जाएगा। चूंकि हम जानते हैं कि एफ बराबर एम ए होता है, इसलिए डब्ल्यू बराबर क्या हो जाएगा, एम ए एस। इसको समीकरण क्या बना लेंगे, एक। फिर गति के तृतीय नियम को फॉलो करेंगे। गति के तृतीय नियम के अनुसार v, v बराबर बी स्क्वायर होता है, यहाँ पर बी स्क्वायर बराबर U square plus two A S. तो इसको हम क्या करेंगे, इसको पक्षांतर कर लेंगे। पक्षांतर करने के बाद क्या आ जाएगा, U square V U square V square बराबर टू ए एस। तो एस को यहाँ से फाइंड कर लेंगे। एस को फाइंड करने के बाद इसको समीकरण एक में एस का मान यहाँ पर उठाकर यहाँ पर रख देंगे, तो ये वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर। फिर इसके बाद डब्लू बराबर M A into U square V square upon two A आ जाएगा। फिर इसका मल्टीप्लाई अंदर करा देंगे तो one upon two M V square minus one upon two M U square आ जाएगा। यहाँ पर यदि one by two M V square बराबर के वन पिंड की आरंभिक गतिज ऊर्जा माने हम, तथा one upon One upon M M V square को गति की पिंड की दूसरी यानी अंतिम गति ऊर्जा माने। तो पहले क्या है, वी स्क्वायर है, तो यहाँ क्या आ जाएगा, के टू आ जाएगा, और यहाँ क्या है, के वन है ये, तो यहाँ के वन आ जाएगा, तो डब्ल्यू बराबर K two minus K one बराबर डेल्टा के डिफाइन कर देंगे। इसके बाद एक नोट लिख लेना है, किसी पिंड पर बल द्वारा किया गया कार्य पिंड की गतिज ऊर्जा के परिवर्तन की क्या होती है, बराबर, यानी डेल्टा के उसके डब्ल्यू के क्या होगी, बराबर होगी। ओके स्टूडेंट, तो ये कंप्लीट क्वेश्चन है जिसको आपको क्या करना है, तैयार करना है इसका। इसके बाद इसमें एक न्यूमेरिकल है, उस न्यूमेरिकल का पॉइंट ये दिया है कि न्यूमेरिकल में दिया है आपको, जो सवाल में देखो वहाँ सवाल में दो किलो वाट मीटर पाँच मिनट में बीस मीटर की ऊंचाई तक उठ जाता है, जी का मान टेन मीटर प्रति सेकंड। तो सब लोगों को ये पता होना चाहिए कि दिया है क्या क्या है, पी बराबर यानी वाट दी, शक्ति दी है दो किलो वाट, तो दो किलो वाट को वाट में बदलेंगे तो कितना हो जाएगा, दो किलो वाट को वाट में बदलेंगे तो टू इंटू टेन की पावर थ्री वाट हो जाएगा। ओके, और टी बराबर कितना, पाँच मिनट दिया है, तो पाँच मिनट को सेकंड में बदलेंगे तो कितना सेकंड हो जाएगा, तीन सौ सेकंड। और एच बराबर कितना, दो बीस मीटर दिया है, तो अगर पाँच मिनट में तीस सेकंड में मीटर द्वारा किया गया कार्य, तो कार्य बराबर होता है पी इंटू टी, तो पी इंटू टी दिख रहा है, तो पी का मान पता है कि two into ten power six और टी का मान कितना तीन सेकेंड है, तो टोटल कितना आया सिक्स इंटू टेन पावर फाइव जूल आ जाएगा। क्योंकि डब्लू कार किया गया कार एम जी एच होता है, तो एम निकालना है यहाँ पर, तो एम इंटू एम बराबर डब्लू अपॉन जी एच, तो एम का मान डब्लू का मान पहले ही निकाल चुके हैं सिक्स इंटू टेन की पावर फाइव इंटू टेन की power five upon ten into two, तो इसे डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा थ्री इंटू टेन की पावर थ्री किलोग्राम। तो स्टूडेंट ये पहले लॉन्ग क्वेश्चन का सॉल्यूशन है कंप्लीट। इसको अलग अलग पार्ट में ही सॉल्यूशन को डाल दिया जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में दूसरा लेसन का लगातार डाल दे डाल दिया जाएगा, एक एक करके डालने पर कंप्लीट कर दिया जाएगा छः क्वेश्चन। Okay students.